यह नजारा मद्य प्रदेश भिंड का है जहां वन विवाक के अधिकारी से दो वेक्ति उलज गए दो घंड तक बहस चलती रही उनका प्रियास था कि मामला सुलज जाए और वन विवाक के अधिकारी उनके ट्रक्टर टॉली पर लदी लकडी को छोड़ दे पर वन विवाक के बनाक लग गई थी कि जो ट्रॉली पर लकडी लदी है वह अवैद रूप से जेंगल से काट कर लाई गई थी यही बज़े दे कि वन विवाक के अधिकारी और कर्मचारी लगडी से लदे ट्रक्टर ट्रॉली को अपने कपजे में ले लिए बाजी पलड़ते देख जगड़े पर उतारू पिता पुत्र ने वन विवाक के अधिकारी पर 10,000 रुपे के रिस्वत लेने के आरोप मर दिये पर वन विवाक के अधिकारी उनके आरोप से बिना विचलित हुए अपने कारवाई को अंजाम दे दिये वन विवाक के अधिकारी मोके के नजाकत को देख नजदी की पुलिस थारे में इस बात की इतला कर दी यही बज़े रही कि गटना स्थल पर पुलिस भी पहुँच गए और फिर यह हाई वोल्डेस ड्रामा खत्म हो गया यह नजारा हम आपको दिखा रहे हैं कि देखे और सोचे कि अगर आप गलत नहीं है तो सवाल उखता है कि आप रिस्वत क्यू दे रहे थे देखे किस तरह से वन विवाक के महिला अधिकारी से अवयद लकड़ी के मालिक उलज रहे थे जिसमा महिला अधिकारी ने क्या बताया आप दे सुनाएं इस गाड़ी फक्री का यह कोई सागज नहीं है तो केस बना रहे हैं तो यह बोल रहे हैं तो पहले कि पैसे ले रो हमकार छोड़ तो हमारा ने इंक केस को बनेगा अभी आरोपगा यह रहा लेनी का और पांचार भाट की एगार्द, भी वह लगया की साथ ङाट द केस बना रही है किया पको अब उन्हें अधिनियम के तहत मामला दर्ज कर लिया गया है। अब उन्हें अदालत में सबुत देना होगा कि यह लकडी अवैद तोर से जंगल से नहीं काटी गई थी, वैद है यावैद। भेंड से हमारे प्रतिनिधी योगेश चौधरी की रिपोर्ट।